उत्तर प्रदेश में ऐसा क्या होने वाला है कि पीए मोदी और अमित शाह दोनों के चहरे का रंग उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है एक ऐसा बड़ा खेल उत्तर प्रदेश में होने वाला है जिसका खामियाजा पूरी बीजेपी को भुगतना पड़ेगा माना जा रहा है कि अब प्रदान मंत्री की कुर्सी भी हिल सकती है और सत्ता योगी के हाथ में आ सकती है अभी तक मुख्य मंत्री योगी आदितेनात केवल यूपी के मुख्य मंत्री है लेकिन अब वो देश के ब्रधान मंत्री बन सकते हैं ऐसा कौन सा बड़ा खेल उत्तर प्रदेश में होने वाला है चलिए हम आपको बताते हैं इस रिपोर्ट योगी पर मुस्लिम की भविश्वाडी जल्द बनेंगे प्रधान मंत्री मोदी शाह कुछ नहीं कर पाएंगे योगी को लेकर एक मुस्लिम शक्स ने ऐसी भविश्वाडी की है कि हार कोई हैरान रह गया है कहा जा रहा है कि अब मोदी और शाह कुछ भी नहीं कर पाएंगे बन जाएंगे कभी हमिद्शा से तना तनी तो कभी यूपी में पूरे तरीके से साइड लाइन किया जाने की खबरें यूपी की राजनीती में इस वक्त सबसे हॉट टॉपिक सीम योगी ही बने हुए है ऐसे में एक खबर हमने आप तक बताया कि कैसे 2014 में मोदी ने ये फैसला किया कि यूपी का सीम योगी को बनाना है फिर हमिद्शा को भी इस वारे में जानकारी दी गई एक पत्रकार ने ये खुलासा किया और कहा कि उस वक्त योगी को लेकर मोदी ने अपना एक फैसला पलट दिया था दरसल भारत के एक डेलिगेशन को व जानकारी जब सुश्मा सुराज को हुई तो उन्होंने इसका कारण जाना जवाब मिला कि योगी को बड़ी जम्मेदारी दी जाने वाली है हाला कि उन्हें यूपी का सीम बनाया जाएगा ये जानकारी किसी को नहीं दी गई यही खबर जब बताई हमने तो बहुत सारे ल बाबा का योगी बाबा का बुल्डोजर तेजी से दोड़ रहा है और अब योगी बाबा पी-एम बनने जा रहे हैं इसके बाद एक यूजर ने ये लिख दिया कि हम ये चाहते हैं कि मोधी अगर पी-एम पद छोड़ते हैं तो उस पर योगी को ही बैठना चाहिए हमें और ये तस्वीर शायद मोधी से भी बहतर होगी जो तस्वीर मोधी ने बनाई है उससे बहतर तस्वीर होगी लोग बोलते हैं कि हिंदुत्व का भला होना चाहिए हमें ये समझना चाहिए कि हिंदूों के लिए हिंदू देश होना चाहिए आबादी कम हो रही है लोग योगी RSS की पसंद है और RSS की पसंद को दरकिनार कर मोदी शाह अपनी चाल चल पाई यह आसान नहीं होगा बहराल योगी को लेकर आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा क्योंकि मुस्लिम लोग भी अभी यह कहने लगे हैं कि परधान मंतरी तो यो होगी ही बनने वाले हैं आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा